आप देख रहे हैं इस पे नई नियूज तिसरे चुरन के मतदान को लेकर तमाम पाटिया जो है जवर्दस्थ तरीके से परचार कर रहे हैं रैलिया कर रहे हैं और लोगों से मुखातिब हो रहे हैं कॉंग्रेस के स्टार प्रोचाराग जालों से इमरान प्रताब गड़े ने बड़ा बयान दिया है बड़ा हमला किया है और कॉंग्रेस को वोड़ देने की अपील भेगी है लेकिन इमरान प्रताब गड़े ने जो बयान दिया है उसको अगर देखा जाए समझा जाए तो उस करते हैं कि अमरान परताब गड़ी ने जालाओं से कहा क्या है मोधी सरकार पर हमला बोला क्या है सवाल क्या खड़े किया है उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि आज मोधी सरकार देश को बीच रही है देश को खोखला कर रही है देश को खत्म कर रही है यह इस तरह से उन् बजने की कोशिश करें तो समझ यही आता है कि जिस तरह से आज प्राइविटाजेशन किया जा रहा है कमपणियां को इंडस्ट्री को हम सब देख रहे हैं चाहिए लाई से के मामलों यह तमाम चीजे उसको लेकर आज विपक्ष के साथ साथ तमाम नीता जो है यही कह रहे है कि मोदी सरकार देश को बेच रही है कि ऐसे उद्दूपती हैं जिनका जादा साथ दे रहे हैं अमीर को अमीर कर रहे हैं गरीब को गरीब कर रहे हैं ऐसा विपक्ष का मानना है देखना यही होगा कि आखिर मोदी सरकार कह रही है कि आज देश में सब कुछ बदल रहा है द देखना यह होगा कि जनता आखिर किसके बिसपास पर और किसके यकीन पर खड़ उतार पाती है, फिलाल के लिखना है बागे ख़वर के लिए देखते हैं, स्पेनाई नीवूस, नमस्कार.